नमस्कार दोस्तों, Tech Support Pradeep YouTube channel में आप सबका स्वागत करते हैं। दोस्तों ईपीएफओ के जो ईपीएस 95 पेंशनर्स हैं उनके लिए काफी अच्छी खबर निकल के आ रही है, बोल सकते हैं गुड न्यूज निकल के आ रही है। पूरी डिटेल से बताऊंगा। पेंशन बढ़ोतरी को लेकर एक अच्छा अपडेट निकल के आ रहा है। काफी दिनों से जो है बातें चल रही थी कि ईपीएस 95 पेंशन जो है बढ़नी चाहिए, उसको लेकर एक काफी अच्छा अपडेट निकल के आ रहा है। और हमारी कोशिश यही रहती है कि जब भी कोई नया अपडेट आता है हम आपके साथ वीडियो के माध्यम से जो है शेयर करते हैं। और इस जो पेंशन बढ़ोतरी को जो लेकर ये जो अच्छा अपडेट निकल के आ रहा है, इस फैसले से जो लगभग 40 लाख जो पेंशनर्स को जो है इसका फायदा मिलेगा। चलिए पूरी डिटेल से इस अपडेट के बारे में बताऊं उससे पहले छोटी सी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप इस तरह के रेगुलर अपडेट पाना चाहते हैं, ईपीएफओ के मेंबर हैं, ईपीएस 95 पेंशन से संबंधित रेगुलर अपडेट पाना चाहते हैं, चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। चलिए चलते हैं अपडेट की तरफ। दोस्तों अपडेट निकल के आ रहा है, बोल सकते हैं अच्छी खबर निकल के आ रही है। यहाँ पे देख सकते हो कि न्यूज़पेपर में जो है अपडेट लगाई गई है, ईपीएफ मेंबर्स को दिवाली का तोहफा, बढ़ेगी पेंशन। और यहाँ पे बताया है कि ईपीएफओ यानी कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के करीब 40 लाख पेंशनर्स को दिवाली से पहले न्यूनतम पेंशन में बढ़ोतरी का तोहफा मिल सकता है। सूत्रों के अनुसार वित्त मंत्रालय ने श्रम मंत्रालय की सिफारिशों को मानते हुए न्यूनतम पेंशन को एक हजार रुपए से बढ़ाकर दो हजार रुपए करने पर सहमति जता दी है। इससे करीब 2500 करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ सरकार पर पड़ेगा। प्राप्त आंकड़ों के अनुसार अभी ईपीएफओ के करीब 60 लाख पेंशनर्स हैं। इस फैसले से करीब 40 लाख पेंशनर्स को इसका लाभ मिलेगा। सूत्रों के अनुसार श्रम मंत्रालय इस मामले में कई बार वित्त मंत्रालय को प्रस्ताव भेज चुका है। पहले प्रस्ताव में उसने न्यूनतम पेंशन तीन हजार रुपए करने की मांग की थी, मगर वित्त मंत्रालय ने इस पर असहमति जताई थी। वित्त मंत्रालय का कहना था कि पेंशन की राशि में एक साथ इतनी राशि को बढ़ोतरी करना मुश्किल है। यहाँ पे देखिए काफी अच्छी खबर निकल के आ रही है। काफी महीनों से, काफी दिनों से जो है, काफी सालों से वेट कर रहे थे। यहाँ पे एक हजार रुपए के बजाय दो हजार होगी न्यूनतम पेंशन। यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो वित्त मंत्रालय ने श्रम मंत्रालय की सिफारिशों को मानते हुए न्यूनतम पेंशन को एक हजार रुपए से बढ़ाकर दो हजार रुपए करने का जो है सहमति जता दी है। और दीपावली पे जो है ये तोहफा मिल सकता है ईपीएफओ के जो पेंशनर्स है, ईपीएस 95 पेंशनर्स है उनको। और आगे जो भी कोई अपडेट आएगा आपके साथ वीडियो के माध्यम से शेयर करेंगे। तो दोस्तों काफी अच्छी खबर निकल के आ रही है। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने जो ईपीएस पेंशनर्स है जिनको ईपीएफओ की तरफ से पेंशन मिलती है उनके साथ शेयर कीजिएगा। और इस तरह के रेगुलर अपडेट पाना चाहते हैं, चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप ये वीडियो कहां से देख रहे हैं, आपको कितनी पेंशन मिल रही है हर महीने, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपके हिसाब से पेंशन जो है एक हजार से बढ़कर दो हजार होनी चाहिए, फिर तीन हजार या फिर पांच हजार या फिर साढ़े सात हजार रुपये महंगाई भत्ता यानी कि डीए होना चाहिए। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। दोस्तों काफी अच्छा अपडेट है, वीडियो को लाइक जरूर करना। मिलते हैं नए अपडेट के साथ।